Current Affairs एक पंक्ती में 26 मई 2020 Current Affairs एक पंक्ती को नए रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और विश्व थायरायद दिवस आदी को सम्मलित किया गया है विश्व थायरायद दिवस जिस दिन मनाया जाता है 25 मई हाल ही में जिस देश की Tennis Star Jamie Hampton ने Professional Tennis से सन्यास की घोशना की अमेरिका केंदर सरकार ने हाल ही में जिस राज्य में कोनार्क सूर्य मंदिर के पूर्ण सौरकरन के लिए एक योजना शुरू की है और इसा फिक की लेडीज ओर्गेनाइजेशन एफ एलो ने हाल ही में जिसे अपना नया राष्ट्रिय अध्यक्ष्नियुक्त किया है जानभी फूकन भारत और जिस देश ने 25 मई को आर्टिफिशल इंटेलिजेंस ए आई तक्नीक और बिग डेटा के माध्यम से संयुक्त अनुसंधान और विकास पर चर्चा की इजरायल हाल ही में जिस राज्य ने निवेश को आकर्शित कर खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए खेल को उद्योग का दरजा दिया है मिजोरम वह देश जिसने हाल ही में अपने पहले मानव रहे ट्रोन हेलिकॉप्टर का परीक्षन किया है चीन जिस राज्य सरकार ने केंद्रिय खृषी सुधार योजना के तहत अद्वितिय सौर बार्ड खृषी सुरक्षा कार्यक्रम को लागू करने के लिए प्रारंभिक कार्य शुरू कर दिया है तमिल नादू सुप्रीम कोर्ट के जिस पूर्व न्यायाधीश ने भारतिय विवाद समाधान के इंद्र IDRC का उध्गाटन किया है जो कागज रहित विवाद समाधान का माहौल मुहिया करता है AKC करी हाल ही में जिस राज्य ने सब को रूजगार मिलेगा यूजना का उध्गातन किया Madhya Pradesh थाज़ ट्राइचाट्ग में जब जाज़ ने सब चानल